बोपाल संभाग के थाना मिस्रोध में पुलिस ने त्वरित कारिवाही करके पांच वर्षी नाबालिक बच्ची को आठ घंटे में खोचकर शकुशर घल लोटाया आरोपी को गिरफतार किया गटना का विवरन थाना मिस्रोध में फरियादी राज्जू आदिवासी पिता चुन्नी लाल आदिवासी उम्र 24 वर्ष निवासी विनायक ग्रह निर्मान समीती हर्षत रगोवन्शी का निर्माना दिन मकान पर जाट खेडी ने सुशना दी क्यों उसकी पांच वर्ष नाबालिक बच्ची शाम को चार वजे घर के सामने से खेल रही थी जो घर वापस नहीं आई आजपास काफी तलाश किया लेकिन बच्ची नहीं मिल रही है जिस पर थाना मिस्रोद में अपरात क्रमांग 454 बटा 2020 धारा 363 IPC का अपरात पंजी बद्द कर विवेशना में लिया गया पांच वर्षिय नाबालिक बच्ची के गायब होने की सुषना थाना प्रभारी निरंजन शर्मा ने ततकाल वरिष्ट अधिकारियों को सुषना से अउगत कराया अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक जोन टू श्री संजे साहू के मार्ग दर्शन में SGOP श्री अमित मिश्टा के नेतरतों में थाना प्रभारी निरंजन शर्मा द्वारा टीम का गठन किया गया ओक्तर टीम द्वारा गठना इस्तल जाट खेडी के आसपास के शेत्र में रात में तलाश करते हुए संदिक दोस्त से लगातार पुस्ताच की गई गठना इस्तल का पड़ोसी चोकिदार संदेही रामचरन पिता बहादूर आदिवासी तेरिसवर्स निवासी खामरा थाना तियोदा जिला विदीशा पर संखा होने से उसको पुलिस हिरासत में लेकर पुस्ताच की गई जिस पर उसने बच्ची को अपने रिस्तेदार सूरज आदिवासी निवासी संजे नगर मिसरोत की घर पर छोड़ना बताया भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट